हेलो दोस्तों, जय श्री कृष्णा। देखिए आस्तीन का कटिंग कर लिए हैं, लंबाई में साढ़े पंद्रह इंच है और नीचे में हम एक एक इंच का गिप में इस तरह का निशान लगा लेंगे और इसका जो लंबाई है वो चार इंच में रहेगा। इस तरह से हम निशान लगा लेंगे। एक एक इंच की दूरी में। और ये जो हमारा पट्टी है वो चार इंच का है, लंबाई हमारा चौदह इंच का है, एक भाग सात इंच का है। और ये जो वाइट कलर का जो चौकोन में है चार चार इंच का है। और इस तरह से हम पलटी करके पूरा निशान कर लिए हैं। और इस तरह से हम चार चार इंच का जो निशान लगाए हैं लंबाई में, उसमें सिलाई कर लेंगे हल्का हल्का सा। देखिए किस तरह से सिलाई कर रहे हैं। देखिए इसी प्रकार से पूरे में सिलाई कर लेंगे। इसी तरह से पूरे में सिलाई कर लेंगे। बड़ा आसान है, आप देख लीजिए किस तरह से हम सिलाई कर रहे हैं। बहुत प्यारा डिज़ाइन बनके तैयार होगा, आप भी ट्राई करिए, बहुत ही अच्छा लगेगा। लंबी स्लीव में बहुत अच्छा लगेगा। देखिए कंप्लीट हो गया है हमारा। एक्स्ट्रा धागा निकाल लेते हैं। अब क्या करेंगे, ये चौकन वाला जो कपड़ा है इसे इस तरह से मोड़ते हुए, देखिए किस तरह से मोड़ते हुए हम इसे इस तरह से फिट करते जाएंगे। पूरे में इस तरह से हम फिट करते जाएंगे। आप चाहो तो पहले भी हम इसे सिलाई करके रख सकते हैं, लेकिन मैं एक साथ फिटिंग कर रही हूँ इसे इस तरह से कि चौकोन में इस तरह से, इस तरह से करते हुए हम सिलाई कर लेंगे। पूरे को अटैच कर लेते हैं। देखिए लास्ट बचा है, लगभग कंप्लीट हो गया है। ये हो गया है। और जो हमारा पट्टी है हम इसे इस तरह से अटैच करेंगे। देखिए, और इसे हम मोड़ लेंगे। अब इस तरह से मोड़ के सिलाई कर लेंगे। देखिए हमारा इस तरह से बन के तैयार हुआ है। अब हम इसे सुई के सहायता से इसे इस तरह से हम सिलाई कर लेंगे, बराबर रखते हुए।
देखिए इस तरह से हम अंदर में लॉक करते जाएँगे और इस तरह से खोल खोल के हाथों के सहायता से प्रेस करते हुए इसे हम इस तरह से अटैच करते जाएँगे। धागा चाहो तो आप इसमें मोती भी डाल सकते हो, पर मैं सादा ही बना रही हूँ। तो इस तरह से हम अपना आस्तीन कंप्लीट कर लेंगे। देखिए हमारा पूरा कंप्लीट हो गया है बनके, कितना प्यारा लग रहा है। देखिए दो कलर में बनाएँगे तो ज़्यादा ही बेहतर लगेगा। Thank you for watching, like subscribe करिएगा। Thank you so much.